तू बन जा मेरे सावरे, लुट जाने दे मुझे। Abhishek Kumar और मनारा चोपड़ा का सॉन्ग सावरे आ चुका है। क्या आपने ये सॉन्ग देखा? नहीं देखा है तो जा करके देखो, क्योंकि ये सॉन्ग वाकई बहुत ही ज्यादा अच्छा है। इस सॉन्ग में मुझे क्या कुछ अच्छा लगा है, चलिए उस पर बात करते हैं। पहली चीज तो मैं ये बोलना चाहती हूँ कि आजकल कई सारे सॉन्ग्स आते हैं, आप जानते हो कि किलो के भाव में सॉन्ग जो है ना वो बन रहे हैं और सॉन्ग का ट्रेंड चल रहा है तो लोग बनाते जा रहे हैं, कुछ भी बनाते जा रहे हैं। कई बार होता है कि आपको स्टोरीज जो है ना वो समझ में नहीं आती है कि लड़का मिला कब, लड़की से प्यार कब हुआ, शादी कब हुई, क्या कुछ हुआ, वो स्टोरी जो है ना समझ में नहीं आती, लिरिक्स कहीं और जा रहे होते हैं। तो बहुत सारी ऐसी चीजें होती है क्योंकि लोगों को सॉन्ग बनाना होता है। लेकिन इस सॉन्ग की बात करें तो मुझे सबसे अच्छी चीज ये लगी है कि इन्होंने तीन मिनट ट्वेंटी एट सेकेंड में एक स्टोरी को नरेट किया है कि एक लड़का लड़की मिले कैसे, फिर उनको प्यार हुआ, फिर उन्होंने डिसाइड किया क्योंकि पेरेंट्स नहीं मान रहे थे तो उनको कोर्ट मैरिज करनी पड़ी, रजिस्टर किया उन्होंने अपनी मैरिज को। और उसके बाद यहाँ पर फिर पेरेंट्स आ जाते हैं, लड़की को ले जाते हैं क्योंकि शादी के खिलाफ होते हैं। फिर लड़की कुछ you know कदम उठाती है, कुछ मेडिसिन वगैरह खा लेती है। तो एक स्टोरी जो दिखाई गई है ना इतने कम समय में, वो काबिले तारीफ है। क्योंकि होता ही है कि आजकल की स्टोरी समझ में नहीं आती है कि भैया स्टोरी चल क्या रही है, हो क्या रहा है, कुछ समझ में नहीं आता है। तो एक चीज ही मुझे बहुत अच्छी लगी। दूसरी चीज, Abhishek Kumar और मनारा की जो केमिस्ट्री है ना वो मुझे अच्छी लगी। और मनारा चोपड़ा पूरा जो गीत वाली वाइब दे रही है, जब वीमेन जब वो पलटती है ना इस तरीके से, तो वो वाली वहां पर एकदम लगता है गीत खड़ी हुई है, तो काफी अच्छा, क्योंकि पूरा उसका हेयर स्टाइल भी वैसा है, तो गीत वाली वाइब मनारा चोपड़ा दे रही है। साथ ही कुछ ऐसे मोमेंट अच्छे लगे हैं जो कि क्यूट क्यूट मोमेंट डाले गए हैं, जैसे कि वो उसकी टाई पकड़ती है, खींच के अपने पास करती है, और फिर एक वो खाना लेकर के आता है, वो काम कर रही होती है, फिर उनका शादी वाला मोमेंट, और लास्ट वाला एक हार्ट टचिंग मोमेंट भी है और साथ ही क्यूट मोमेंट भी बोल सकते हैं कि जब आ, कुछ मेडिसिन वगैरह खा लेती है, हॉस्पिटल पहुंच जाती है और लड़का उसे देखता है, वापस जा रहा होता है दुखी होकर के, तो वो उंगली पकड़ लेती है इस तरीके से। तो इस तरीके से उनका एंड हुआ है। फिलहाल सॉन्ग आपको जाकर के खुद देखना है और मुझे भी कमेंट करके बताना है कि आपको ये सॉन्ग कैसा लगा। ऑलरेडी सॉन्ग की चर्चाएं काफी ज्यादा थी, लोग इस सॉन्ग को पसंद कर रहे हैं बहुत ज्यादा और इस सॉन्ग की चर्चाएं थे। ऑलरेडी इनका हैशटैग बन चुका है अभी नारा। तो कमेंट करके बताइए आपको अभी नारा का Saanware Song कैसा लगा। Thank you.